बॉलिवूड और विवाद एक दूसरे के साथ चलते हैं जब भी कोई बड़ी फिल्म रिलीज होती है तो विवाद उसके रिलीज से पहले ही होने लगता है लेकिन अक्सर देखा गया है कि कॉंट्रोवर्सी से फिल्मों को ज्यादा फाइदा होता है या यू कहें कि फिल्म को मुफ्त की पबिसिटी मिल जाती है कॉंट्रोवर्सी फिल्म प्रमोशन का एक माध्यम बन गया है फिल्म को लेकर जितना ज्यादा विवाद होता है दर्शकों में फिल्म को देखने के लिए उतनी ही ज्यादा उत्सुपता पैदा होती है तो आईए देखते हैं ऐसी कुछ फिल्में जिन्हें कॉंट्रवर्सी से काफी फायदा हुआ था और बॉक्स ओफिस पर अच्छी ओपनिंग मिली पठान को कई विवादों के बावजूद बॉक्स ओफिस पर अच्छी ओपनिंग मिली फिल्म ने पहले ही दिन 55 करोड की रिकार्ड ओपनिंग की फिल्म ने कई रिकार्ड ब्रेक किये हैं लिप्स्टिक अंडर माई बुरका ये फिल्म अपने काउंटेंट को लेकर कई विवादों में रही फिल्म को 6 करोर के बजट में बनाया गया था वहीं फिल्म ने 26 करोड की कमाई करी थी उर्ता पंजाब ये फिल्म भी अपनी स्टोरी लाइन की वज़ा से काफी विवादों में रही है हाला कि फिल्म ने 96 करोड की कमाई करी थी शेखर कपूर की बैंडिट क्वीन बैंडिट क्वीन भी काफी विवादों में रही थी लेकिन बावजूद इसके फिल्म का प्रदर्शन बॉक्स ओफिस पर अच्छा रहा था तेरे जैसे तुछ मनश के लिए भगवांदाटी पर नहीं आएंगे होंगे तो आएंगे नमारा ओ माई गॉड इस फिल्म का कई धर्म के लोगों ने विरोध किया था लेकिन फिल्म लोगों को पसंद आई और बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने एक सो चैलिस करोड से ज्यादा का बिजनस किया था दीपी का पादुकौन की सबसे सफल फिल्मों में से एक पत्मावत को भी भारी विरोध का सामना करना पड़ा लेकिन बावजूद इसके फिल्म ने 585 करोड का बिजनस किया था आमिर खान की पीके सबसे विवादित फिल्मों में से एक है इस फिल्म को लेकर काफी विवाद हुआ था वॉक्स आफिस पर इस फिल्म ने जबरदस्ट परफॉर्म किया और रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म ने 845 करोड से ज्यादा का बिजनस किया तो ये थी बॉलिवुड की कुछ विवादों से जुड़ी फिल्में ऐसी ही बॉलिवुड से जुड़ी सबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल इंडियन फिल्म हिस्ट्री को अब ये उपलब्ध है एंड्रोइड और आईयोस में